हेलो प्यारे स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का। बेटा आज हम क्लास लेके आए हैं आपके एनाटॉमी का। बहुत लड़के कह रहे थे कि एनाटॉमी सर थोड़ा दिक्कत कर रही है, तो एनाटॉमी की जो जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो सारी कवर करवा देंगे और फटाफट करवा देंगे, बिल्कुल भी आपका टाइम खराब नहीं करेंगे, ठीक है। जितने टाइम में आप पूरी एनाटॉमी की इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज पढ़ पाओगे, उससे भी बहुत आधे से कम टाइम में आपको पूरी एनाटॉमी की जितनी जितनी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ठीक है, मैक्सिमम चीजों को अपन क्या कर लेंगे, इसमें कवर कर लेंगे, ठीक है। तो बिना टाइम गए अपन फटाफट फटाफट इसकी करते हैं, स्टार्टिंग करते हैं बेटा। सबसे पहले क्या है, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? एस्थेसियोलॉजी ज्ञानेंद्रियों का अध्ययन, न्यूरोलॉजी तंत्रिका तंत्र का अध्ययन, मायोलॉजी ऊतकों का अध्ययन, साइटोलॉजी कोशिकाओं का अध्ययन। तो इसमें कौन सा कथन गलत है बेटा? सही कह रहे हो बिल्कुल। देखो टाइम है नहीं तो फटाफट फटाफट अपन क्या करेंगे, इसको करेंगे। तो इसका आ जाएगा तीसरा मायोलॉजी। क्यों गलत क्यों बेटा? ज्ञानेंद्रियों के अध्ययन को एस्थेसियोलॉजी बोलते हैं, बिल्कुल सही है। तंत्रिका तंत्र के अध्ययन को न्यूरोलॉजी बोलते हैं, बिल्कुल सही है। कोशिकाओं के अध्ययन को साइटोलॉजी, बिल्कुल सही है। ऊतकों के अध्ययन को मायोलॉजी नहीं बोलते, ऊतकों के अध्ययन को क्या बोलते हैं बेटा? हिस्टोलॉजी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हिस्टोलॉजी। तो फिर मायोलॉजी किसको बोलते हैं? तो मांसपेशियों के अध्ययन को क्या बोलते हैं? मायोलॉजी। चलो पहला क्वेश्चन हो गया। अगला, किसमें सिस्मोइड बोन अनुपस्थित होती है? जो सिस्मोइड बोन होती है ना, वो किसमें अनुपस्थित होती है? गाय में, भैंस में, मुर्गी में, भेड़ में। बेटा बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं आपके लिए, और ये समझ लो इस वीडियो के एंड में आपके लिए सारी चीजों को, जो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें उनको समराइज कर दिया, एक साथ लिख दिया है हमने ना। तो वीडियो को एंड तक देखना है, एंड के अंदर बेटा बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, देखना आपको खुद को मजा आ जाएगा। तो बेटा सही कह रहे हो, मुर्गी के अंदर। देखो टाइम खराब नहीं करेंगे, फटाफट फटाफट करवा दूंगा आपका रिवीजन। निम्न में से गलत मिलान है। ओसफ्रेनिक कुत्ते के सेशन में, ओस, ओस पेनिस कुत्ते के सेशन में, ओसफ्रेनिक सुअर के थुतन में, ओस कोर्डिस गाय के हृदय में, ओस ऑप्टिकस मुर्गे की आंख में। तो बिल्कुल सही कर रहे हो आप। तीसरे का आंसर क्या चला जाएगा? बी। बेटा कुत्ते के सेशन में पाई जाती है ओस पेनिस। देखो सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए आपके लिए। कुत्ते के सेशन में ओस पेनिस, गाय के हृदय में ओस कोर्डिस, कोर्डिस का मतलब होता है हृदय, मुर्गी की आंख में ऑप्टिकस मतलब आंख में होता है, तो मुर्गी की आंख में होती है ओस ऑप्टिकस। बेटा ओस फ्रेनिक किस में होती है? ये होती है बेटा ऊंट के डायफ्राम में। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए ऊंट के डायफ्राम में कौन सी हड्डी होती है, तो ओस फ्रेनिक होती है। तो ओस जो सुअर के थुतन में कौन सी हड्डी होती है, तो बेटा ओस रोस्ट्रेल ही बोलते हैं उसको, ओस रोस्ट्रेल, ठीक है। तो ओस रोस्ट्रेल किसमें पाई जाती है? सुअर के थुतन में। तो ये तीसरा कथन, दूसरा कथन अपना गलत हो गया। अगला क्वेश्चन, पक्षियों में लंबी छिद्रित हड्डी जिसमें वायु भरी होती है वो कौन सी बोन कहलाती है? Sesamoid bone, visceral bone, pneumatic bone. बेटा तीनों की डेफिनेशन पूछते हैं एग्जाम में, ठीक है। तीनों में से कोई सी डेफिनेशन भी आ जाएगी तो फटाफट बता देता हूं आपको इसका आंसर क्या चल जाएगा। इसको बोलते हैं बेटा न्यूमेटिक बोन, ठीक है। अरे जहां हवा भरी हुई बात आ जाए ना, या छिद्रित हड्डी की बात आ जाए, पक्षियों में कौन सी बोन पाई जाती है? न्यूमेटिक बोन पाई जाती है, तभी उनका शरीर हल्का रहता है। सिस्मोइड बोन बेटा एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि बीजनुमा हड्डी जो दो हड्डियों के बीच में पुली का काम करती है, बीजनुमा हड्डी जो दो हड्डियों के बीच में पुली का काम करती है उसको क्या बोलते हैं अपन? सेसमोइड बोन बोलते हैं। और आंतरिक अंग है, शरीर के अंदर अंग है, उनके अंदर कोई हड्डी पाई जा रही है तो आंतरिक अंगों के अंदर हड्डी पाई जाती है उसको बोलते हैं विसरल बोन, यानी विसरल ऑर्गन के अंदर हड्डी पाई जाने को विसरल बोन बोल देंगे। अगला क्या है? गलत मिलान है। गाय की हड्डियों में कित 208, घोड़े में दो सौ इक्यानवे, सुअर में दो सौ चौहत्तर, मुर्गे में एक सौ उनहत्तर। तो कौन सा कथन गलत है? फटाफट बताओ। बिल्कुल सही कह रहे हो, बी कथन गलत है बेटा। गाय के अंदर हड्डी आ जाए ना एग्जाम में क्वेश्चन, तो बेटा 208 हड्डियां पाई जाती हैं। ये कितनी होती है गाय के अंदर हड्डियां? 208। अगर सुअर में पूछ ले तो दो सौ चौहत्तर हड्डियां होती है बेटा सुअर के अंदर टोटल हड्डियां। बेटा ये ऐसे सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछ लेते हैं, इसलिए फटाफट रिवीजन कराऊंगा आपको मैं, टाइम है नहीं तो फटाफट फटाफट एक बार सुन लो आप। तो मुर्गी की हड्डियों को क्या बोलते हैं? मुर्गी की हड्डियां कितनी होती है? 169, एक सौ उनहत्तर। बेटा फिर ये गलत क्यों है? क्योंकि घोड़े के अंदर बेटा 200 हड्डियां पाई जाती हैं। कितनी होती है घोड़े के अंदर? 200 हड्डी। फिर बोले दो सौ इक्यानवे किसके अंदर होती है? तो बेटा कुत्ते के अंदर, कुत्ते के अंदर कितनी हड्डियां होती हैं? दो सौ इक्यानवे। ठीक है, तो गाय के अंदर 208 हो गई, घोड़े के अंदर 200 हड्डियां हो गई, कुत्ते के अंदर दो सौ इक्यानवे हड्डी हो गई, सुअर के अंदर दो सौ चौहत्तर हड्डियां हो गई और मुर्गे के अंदर एक सौ उनहत्तर हड्डियां हो गई। चलो आगे चलते हैं भाई। निम्न में से गलत मिलान है। पक्षियों के शरीर में पाई जाने वाली सबसे लंबी हड्डी फीमर, जानवरों के शरीर में पाई जाने वाली सबसे छोटी हड्डी स्टेपीज, जानवर के कंकाल की सबसे कठोर हड्डी पिट्रस टेम्पोरल बोन। तो बिल्कुल सही कह रहे हो, इसका आंसर क्या चला जाएगा? पहला। क्यों बेटा? पक्षियों में अगर देखो क्या पूछ रही है, पक्षियों में पूछ रहा है ना, तो पक्षियों में, पक्षियों के शरीर में सबसे लंबी हड्डी कौन सी होती है बेटा? टीबियोटार्सस। फीमर नहीं होती। क्या होती है पक्षियों के शरीर की सबसे लंबी हड्डी का नाम क्या है? टीबियोटार्सस हड्डी। ठीक है, फिर बोले ये गुरुजी फीमर क्या है? तो बेटा अगर क्वेश्चन आ जाए ना एग्जाम में कि जानवर के शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है, तो बेटा फीमर क्या है? जानवरों के शरीर की सबसे लंबी हड्डी है फीमर। ठीक है, और पक्षियों के शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? टीबियोटार्सस है। अगला क्या है? जानवर के शरीर में पाई जाने वाली सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? स्टेपीज है बेटा, ये सही है। ठीक है, और सबसे कठोर हड्डी कौन सी है? पिट्रस टेम्पोरल बोन, ये सबसे कठोर हड्डी है। चलो भाई अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अक्षीय कंकाल का भाग नहीं है स्कल, स्टर्नम, रिब्स और फोरलिम्ब, इनमें अक्षीय कंकाल यानी एक्सियल स्केलेटन का भाग कौन सा नहीं है? बिल्कुल सही कह रहे हो, चौथा। क्यों? क्योंकि स्कल, स्टर्नम, रिब्स और वर्टिब्री कशेरुका, ये चार क्या होती हैं? अक्षीय कंकाल का भाग होते हैं। चौथा भाग कौन सा होता है? यहाँ कौन सा आएगा? वर्टिब्री यानी कशेरुका। तो ये चार किसका भाग होती है? अक्षीय कंकाल का। फोर लिम्ब और हाइंड लिम्ब किसका होता है? उपांगी कंकाल का भाग होते हैं। तो चलो आगे चलते हैं भाई।
निम्न में से सही कथन है, तो बेटा ये तीनों के तीनों सही है, आपको फटाफट बता देता हूं, मैं रिवीजन करवा देता हूं इसका। गाय में कशेरुकीय दंड, कशेरुकीय सूत्र क्या होता है गाय का बेटा? सी सेवन टी तेरह एल सिक्स एस फाइव और कोक्सीजियल पंद्रह से पच्चीस, ठीक है। घोड़े में क्या होता है? सी सी सात टी अठारह L six S five C पंद्रह से पच्चीस। बस सिर्फ किसका फर्क आ रहा है? ये सिर्फ टी का। इसमें तो कितनी होती है गाय में? तो तेरह होती है, और घोड़े के अंदर कितनी होती है? अठारह। बाकी सारा का सारा सेम है, देख लो, है ना। और पोल्ट्री में कितना होता है? तो पोल्ट्री में बेटा सी चौदह होती है, जो सर्वाइकल हड्डी होती है ना वो चौदह होती है, सर्वाइकल कशेरुका चौदह होती है। टी सात एल और एस आपस में जुड़ी हुई रहती हैं, मतलब लंबर और सैक्रम आपस में जुड़ी हुई होती हैं, वो कितनी होती हैं? चौदह, और कोक्सीजल चार से नौ। तो इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले लो बेटा, पर बाद में रिवीजन करना चाहो तो आप चाहे, ठीक है। अगला, पक्षियों में लंबर और सैक्रम कशेरुकाएं फ्यूज होती हैं और क्या कहलाती हैं? लंबर और सैक्रम कशेरुकाएं फ्यूज होकर, ये देखो अभी तो बताया था, ये फ्यूज होकर क्या कहलाती हैं? बिल्कुल बेटा सही कह रहे हो आप। इसको क्या बोल देते हैं अपन? इसको बोल देते हैं अपन सिंसैक्रम। बेटा एक एग्जाम में क्वेश्चन और आ जाता है बेटा कि अंतिम कुछ कोक्सीजियल हड्डियां या कुछ, कुछ हड्डियां नहीं सॉरी कशेरुका, जो अंतिम कुछ कोक्सीजियल कशेरुकाएं होती है ना वो आपस में फ्यूज होकर क्या बनाती हैं? पाइगोस्टाइल। तो बेटा अगर क्वेश्चन आ जाए एग्जाम में कि लंबर और सैक्रल कशेरुकाएं फ्यूज होती है उसको बोलते हैं सिंसैक्रम, और जो अंतिम पूंछ की कुछ हड, कुछ कशेरुकाएं या कोक्सीजियल कशेरुकाएं कह देते हैं उनको, आपस में वो फ्यूज होती है तो उसको क्या बोल देते हैं? पाइगोस्टाइल। चलो भाई आगे चलो। अगला क्वेश्चन, निम्न में से सही कथन कौन सा है? जानवर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? फीमर है। और सबसे लंबी कशेरुका वो कौन सी है? एक्सिस। कुबड़ में पाई जाने वाली कशेरुकाएं होती हैं थोरेसिक। जानवर के शरीर की सबसे मजबूत कशेरुका सैक्रम। तो इनमें कौन सा कथन सही है भाई? ये सभी सही है? तो बिल्कुल सही कह रहे हो बेटा, इसका आंसर क्या है? सभी सही है बेटा। जानवर के शरीर की सबसे लंबी कशेरुका, हड्डी अलग है कशेरुका अलग है बेटा। हड्डी अभी करवाई दिया है, कशेरुका कौन सी है? एक्सिस कशेरुका क्या है? सबसे लंबी कशेरुका है। और जो कुबड़ होता है ना, उस कुबड़ पर कौन कौन सी कशेरुकाएं पाई जाती हैं? तो बेटा जो थोरेसिक कशेरुकाएं होती है ना वो कुबड़ में पाई जाती हैं। और जानवर की सबसे मजबूत कशेरुका कौन सी है? तो बेटा जो सैक्रम है ना, सैक्रम वो क्या है? जानवर की सबसे मजबूत कशेरुका है। तो चलो तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, सभी सही हो गए। अगला, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? पहला, घोड़े की स्टर्नम का आकार नाव आकार का। क्लेविकल बोन अनुपस्थित किसमें होती है? गाय में और घोड़े में। फर्क्यूलम किसके अंदर पाया जाता है? मुर्गे के अंदर। पक्षियों के कान की हड्डी स्टेपीज। तो कौन सा कथन गलत है? बिल्कुल सही कह रहे हो बेटा, डी कथन क्या है इसमें गलत है बेटा। घोड़े की स्टर्नम का आकार नाव का आकार का ही होता है। क्लेविकल बोन बेटा दो के अंदर अनुपस्थित होती है, गाय के अंदर घोड़े के अंदर क्लेविकल बोन नहीं पाई जाती, जिसको कॉलर बोन और ब्यूटी बोन भी कह देते हैं। फर्क्यूलम क्या होता है बेटा? फर्क्यूलम क्या होता है कि मुर्गे के अंदर दोनों क्ले, जो क्लेविकल बोन है ना आपस में जुड़कर एक वी आकार की आकृति बना लेती है, उसको क्या बोलते हैं? फर्क्यूलम बोलते थे। तो फर्क्यूलम किसके अंदर पाया जाता है? सीधा सीधा एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएगा, किसके अंदर पाया जाता है? मुर्गे के अंदर। और पक्षियों की कान की हड्डी सिर्फ एक ही हड्डी पाई जाती है पक्षियों के कान में, जिसका नाम है कोल्यूमेला। क्या नाम है बेटा? कोल्यूमेला।
मेला, ठीक है। तो पक्षियों के कान की हड्डी हो गई, क्या हो गई? कोल्यूमेला हड्डी क्या है? पक्षियों के कान की हड्डी है। चलो भाई, तो इसका चौथा कथन गलत हो गया। अगला, निम्न में से सही मिलान है। फाइब्रस जॉइंट अगतिशील होते हैं, साइनोवियल जॉइंट जॉइंट कैप्सूल उपस्थित होते हैं, सूचर जॉइंट मुख्यतः खोपड़ी में मिलते हैं, सभी। तो बिल्कुल सही कर रहे हो आप, इसका आंसर क्या चला गया? सभी। फाइब्रस जॉइंट कहाँ बिल्कुल अगतिशील होते हैं बेटा, फाइब्रस जॉइंट है ना, उनमें कोई गति नहीं होती। साइनोवियल जॉइंट है उनमें वो क्या है, गतिशील होते हैं, पूर्णतः गतिशील होते हैं। इसमें जॉइंट कैप्सूल पाया जाता है, इसमें साइनोवियल फ्लूइड मिलता है, ठीक है, जॉइंट कैप्सूल के अंदर साइनोवियल फ्लूइड मिलेगा। और सूचर जॉइंट है वो कहाँ पाए जाते हैं बेटा? खोपड़ी है ना, खोपड़ी की जो बोन है वो सूचर जॉइंट के माध्यम से जुड़ी हुई होती है, तो इसका आंसर चला जाएगा सभी। अगला, निम्न में से गलत मिलान है। दांतों का उनके सॉकेट के साथ जोड़, gomphosis, shoulder joint, ball and socket joint है shoulder joint, elbow joint humerus radius और अल्ना हड्डी के मध्य बना हुआ है, हड्डी से हड्डी को जोड़ने वाली आकृति टेंडन। तो बिल्कुल सही कर रहे हो बोल गुरुजी, चौथा गया बेटा। दांतों, दांत है ना अपने सॉकेट के साथ जुड़े हुए होते हैं ना, उसको बोलते हैं गोम्फोसिस, ठीक है। दांत अपने सॉकेट के साथ जुड़े होते हैं उसको क्या बोलते हैं? गोम्फोसिस बोलते हैं बेटा। और जो शोल्डर जॉइंट है ना वो एक प्रकार का बॉल एंड सॉकेट जॉइंट है, ठीक है। को क्या है? Socket, ball and socket joint, ठीक है। किस किस के बीच होता है बेटा ये आपको पता ही है ना, ग्लिनोइड कैविटी ह्यूमरस की और ह्यूमरस का हेड और ग्लिनोइड कैविटी, ग्लिनोइड कैविटी किसके अंदर होती है बेटा? इसके पुला की ग्लिनोइड कैविटी और ह्यूमरस का हेड, इन दोनों के बीच में क्या बनता है? ये शोल्डर जॉइंट बनता है, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट प्रकार का हो गया ये। एल्बो जॉइंट किस किस के मध्य बनेगा? ह्यूमरस, रेडियस और अल्ना के मध्य। हड्डी को हड्डी से जोड़ने वाली संरचना को बेटा लिगामेंट बोलते हैं, टेंडन नहीं बोलते, ठीक है। क्या बोलते हैं? हड्डी को हड्डी से जोड़ने वाली को लिगामेंट बोलते हैं। और मांसपेशी को हड्डी से जोड़ रही है तो मांसपेशी को हड्डी से जोड़ने वाली संरचना को क्या बोल देते हैं अपन? टेंडन बोल देते हैं। इसलिए चौथा क्या हो गया? गलत हो गया। अगला, शरीर का सबसे मजबूत टेंडन कौन सा है? Achilles tendon, ligamentum nuchae, gastrocnemius tendon, superficial digital flexor tendon. तो आप सबको पता है एचिलिस टेंडन क्या है, शरीर का सबसे मजबूत टेंडन है। और अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए ना शरीर का सबसे मजबूत लिगामेंट कौन सा है, तो उसका नाम है लिगामेंटम न्यूके, जो गर्दन के अंदर पाया जाता है। तो सबसे मजबूत टेंडन कौन सा हो गया? एचिलिस टेंडन। और सबसे मजबूत लिगामेंट कौन सा हो गया? लिगामेंटम न्यूचे। बेटा फटाफट फटाफट रिवीजन कराऊंगा, वीडियो के एंड में बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें आपके लिए लेके आया हूं एक साथ, ठीक है। तो आप इनका रिवीजन फटाफट कर लेना, इतनी फास्ट तो आप भी नहीं कर पाओगे। एक बार क्या चीजें सुन लेते हैं ना फटाफट फटाफट, तो चीजें क्या याद रह जाती हैं यार, इसलिए मैं ये लेके आया हूं आपके लिए बिल्कुल एनाटॉमी के। तो निम्न में से गलत कथन कौन सा है? पॉइंट ऑफ हिप ओस कोक्सी हड्डी की ट्यूबर कोक्सी को बोलते हैं point of hip. Point of hock किसको बोलते हैं? फिबुलर टार्सल हड्डी की ट्यूबुलर ट्यूबर कैल्सिस को। पॉइंट ऑफ एल्बो किसको बोलते हैं? अल्ना हड्डी के ओलिक्रेनन प्रोसेस को। और शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी स्टेपिडियस मसल। तो इसका कथन कौन सा गलत है? तो बेटा इसका आंसर चला जाएगा डी।
देखो बेटा अगर एग्जाम में आ जाए ना पॉइंट ऑफ हिप किसको बोलते हैं, तो ओस्कोक्सी हड्डी है ना, ओस्कोक्सी हड्डी की ट्यूबर कैल्सी संरचना है, या ट्यूबर कोक्सी बोलते हैं ना, ट्यूबर कोक्सी संरचना है ओस्कोक्सी हड्डी की, उसको पॉइंट ऑफ हिप बोलते हैं अपन। पॉइंट ऑफ होक किसको बोलते हैं? जो फिबुलर, फिबुलर टार्सल हड्डी है उसका ट्यूबर कैल्सिस भाग है, उसको क्या बोलते हैं अपन? पॉइंट ऑफ होक बोलते हैं। पॉइंट ऑफ एल्बो किसको बोलते हैं? जो अल्ना हड्डी का ओलिक्रेनन प्रोसेस है उसको अपन क्या बोलते हैं? Point of elbow. बेटा ओलिक्रेनन प्रोसेस ऐसे भी आ सकता है कि ओलिक्रेनन प्रोसेस किसके अंदर पाया जाता है, तो बेटा अल्ना हड्डी के अंदर पाया जाता है ओलिक्रेनन प्रोसेस। और शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी, तो बेटा शरीर की दो सबसे बड़ी मांसपेशी स्टेपिडियस नहीं होती। शरीर की अगर पूछ लें दो है, अगर पूछ लें ना कि पक्षियों में शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी कौन सी होती है, तो पक्षियों में शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी पेक्टोरेलिस मसल्स होती है। कौन सी होती है? Pectoralis muscles. और जानवरों के अंदर शरीर की सबसे बड़ी मांसपेशी कौन सी होती है? ग्लूटियस मसल। ठीक है, तो पक्षियों में पूछे जानवर शरीर की सबसे बड़ी तो पेक्टोरियस मसल्स, और जानवरों में पूछे तो ग्लूटियस मसल्स। फिर बोलो गुरुजी स्टेपेडियस मसल्स क्या है? तो बेटा सबसे छोटी मांसपेशी जानवरों के अंदर, उसका नाम क्या है? स्टेपेडियस मसल्स है, सबसे छोटी मांसपेशी है ये। बेटा सबसे बड़ी, सबसे छोटी, ये पक्का एग्जाम में ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं। जानवर के शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी कौन सी है? ठीक है, तो बेटा बिल्कुल सही कह रहे हो आप, जानवर के शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी कौन सी होगी? इसका आंसर चला जाएगा मेसेटर मसल। मेसेटर मसल है ना, वो क्या है? जानवर के सबसे शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी है। ठीक है, अगर पूछ रहे ना कि सबसे लंबी मांसपेशी कौन सी है, तो बेटा जो लॉन्गिसिमस डोर्साई है ना, वो क्या है? सबसे लंबी मांसपेशी है। क्या है बेटा? लॉन्गिसिमस डोर्साई सबसे लंबी मांसपेशी। और डायफ्राम क्या है बेटा? एकमात्र मांसपेशी जो युग्म में नहीं पाई जाती, जोड़े में नहीं पाई जाती, एकमात्र मांसपेशी जो युग्म में नहीं पाई जाती वो कौन सी है? डायफ्राम। ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन चलते हैं। निम्न में से सही मिलान है, स्केपुला में एक्रोमियन प्रोसेस अनुपस्थित किसके अंदर होता है? जो स्केपुला है उसके अंदर क्या पाया? देखो एक इंपॉर्टेंट चीज क्या हो गई बेटा, एक्रोमियन प्रोसेस किसके अंदर पाया जाता है? पहला क्वेश्चन तो ये बन जाएगा किसके अंदर मिलता है एक्रोमियन प्रोसेस? स्केपुला में। अब किस किस स्केपुला में एक्रोमियन प्रोसेस अनुपस्थित होता है? तो बेटा इसका आंसर मैं आपको पहले बता देता हूं, इसका आंसर चला जाएगा डी, इसका रिवीजन करवा देता हूं आपको मैं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन तो क्या बन जाएगा कि एक्रोमियन प्रोसेस किसमें पाया जाता है? स्केपुला में पाया जाता है। अब किस किस स्केपुला में ये एक्रोमियन प्रोसेस अनुपस्थित होता है? तो बेटा घोड़े की जो स्केपुला होती है उसमें ये एक्रोमियन प्रोसेस अनुपस्थित होता है। ठीक है, तो ये अलग चीज हो गई ना, तो ऐसी ऐसी चीजें इंपॉर्टेंट कई बार आ जाती हैं एग्जाम में। अब बेटा ग्लिनोइड नोच है ना, वो भी स्केपुला में मिलती है। तो अब क्वेश्चन क्या आएगा कि स्केपुला में ग्लिनोइड नोच कौन से जानवर में अनुपस्थित होती है? तो बेटा सुअर के अंदर क्या है, सुअर की जो स्केपुला है उसमें ग्लिनोइड नोच अनुपस्थित होती है। और अगला क्या है, तलवारनुमा स्केपुला। बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तलवारनुमा स्केपुला किसके अंदर पाई जाती है बेटा? मुर्गे के अंदर तलवारनुमा स्केपुला पाई जाती है। फटाफट चलते हैं आगे। फोरामेन ट्राइओसियम किस किस स्केपुला में पाया जाता है? बेटा पहला क्वेश्चन तो क्या आ जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये अलग बात है कि फोरामेन ट्राइओसियम किस किस स्केपुला में पाया जाता है, सिर्फ एक ही की में स्केपुला में पाया जाता है फोरामेन ट्राइओसियम, बाकी में किसी में नहीं पाया जाता। तो किसके अंदर पाया जाता है बेटा? मुर्गे की जो स्केपुला है उसके अंदर क्या मिलता है? फोरामेन ट्राइओसियम मिलता है।
अब बेटा ये देखो आपको लिए मैं कह रहा हूं ना कि लास्ट में आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन शॉर्ट रूप में एक साथ लिख दिया है मैंने, है ना। तो यहाँ पे फटाफट फटाफट आपको रिवीजन करवा देता हूँ। देखो मैं ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, सही कथन है, सारे ही सही कथन है मैं, ठीक है। मैंने कम से कम भी पंद्रह से बीस चीजें इंपॉर्टेंट यहाँ एक साथ लिख दिया आपके लिए। बेटा अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएगी डेल्टोइड ट्यूबरोसिटी किसके अंदर मिलती है, तो बेटा ह्यूमरस है ना, ह्यूमरस के अंदर क्या मिलती है, डेल्टोइड ट्यूबरोसिटी मिलती है। ह्यूमरस के अंदर क्या मिलती है, डेल्टोइड ट्यूबरोसिटी मिलती है। अगला क्या है, कोरोनोइड प्रोसेस। कोरोनोइड प्रोसेस किसके अंदर मिलता है बेटा? बेटा रेडियस जो हड्डी है उसके अंदर क्या मिलता है, कोरोनोइड प्रोसेस मिलता है। बेटा ये एग्जाम में आ जाता है कि डेल्टोइड ट्यूबरोसिटी किस हड्डी से संबंधित है, कोरोनोइड प्रोसेस किस हड्डी से संबंधित है, कोरोनोइड प्रोसेस किस हड्डी से संबंधित है, रेडियस हड्डी से संबंधित है, ठीक है। ओलिक्रेनन प्रोसेस किस हड्डी से संबंधित है, आपको सबको पता है कि अल्ना हड्डी के अंदर क्या पाया जाता है, ओलिक्रेनन प्रोसेस पाया जाता है। अगर क्वेश्चन में आ जाए ना एग्जाम में कि एनकोनियस प्रोसेस, जो एनकोनियस प्रोसेस होता है वो किसके अंदर पाया जाता है, तो बेटा जो अल्ना हड्डी है ना उसका एल्बो जॉइंट है, तो अल्ना हड्डी के अंदर ही पाया जाता है पहली बात तो। लेकिन किस साइड, जो एल्बो जॉइंट है ना उस साइड क्या मिलेगा, अल्ना हड्डी में एनकोनियस प्रोसेस मिलेगा। और स्टीलोइड प्रोसेस किधर मिलेगा बेटा, दोनों अगर एग्जाम में पूछ लेना तो एनकोनियस प्रोसेस भी अल्ना के अंदर ही पाया जाता है, लेकिन किस साइड, एल्बो जॉइंट की साइड। और स्टीलोइड प्रोसेस भी किसके अंदर पाया जाता है, अल्ना हड्डी के अंदर, लेकिन किस साइड, जो नी जॉइंट है ना, नीचे वाला जॉइंट है, नी जॉइंट, उसकी साइड पाया जाता है स्टीलोइड प्रोसेस। तो बेटा ये एग्जाम में से सीधे सीधे जाते हैं कि कौन सी चीज किस हड्डी के अंदर मिलती है, किस जानवर में मिलती है, तो सारी एक साथ लिख दिया आपके लिए। अगला बेटा ओस मैग्नम या ओस मैग्नस, तो बेटा गाय की दूसरी और तीसरी कार्पल फ्यूज हो जाती है ना, गाय में सेकंड और थर्ड कार्पल फ्यूज होकर क्या बनाती है, ओस मैग्नस। बेटा एग्जाम में कई बार आ जाता है घोड़े की प्रथम अवशेषी डिजिट को क्या बोलते हैं बेटा, चेस्टनट बोलते हैं। चेस्टनट क्या है, घोड़े की प्रथम अवशेषी डिजिट। जो घोड़े की पहली डिजिट होती है ना वो अवशेषी होती है बेटा, इसीलिए पहली अवशेषी डिजिट को क्या बोलते हैं, चेस्टनट। और बेटा घोड़े के अंदर सेकंड और जो फोर्थ डिजिट होती है वो भी अवशेषी होती है, लेकिन उनको अपन चेस्टनट नहीं बोलते, उनको अपन क्या बोलते हैं, अर्गट्स। तो ध्यान रखना घोड़े की जो पहली डिजिट है अवशेषी डिजिट है वो अवशेषी होती है पहली डिजिट, उसको क्या बोलते हैं अपन, चेस्टनट बोलते हैं। और घोड़े की सेकंड और फोर्थ डिजिट है जो अवशेषी होती है उनको अपन क्या बोलते हैं, अर्गट्स बोलते हैं। अगला क्या है, ऑब्चुरेटर फोरामेन। तो बेटा इसके बारे में क्या क्वेश्चन आ सकता है कि जानवर के शरीर का सबसे बड़ा फोरामेन कौन सा है, पूरे शरीर में जानवर के में सबसे बड़ा फोरामेन कौन सा है, तो बेटा जो ये ऑब्चुरेटर फोरामेन है जानवर के शरीर का सबसे बड़ा फोरामेन होता, होता है। बेटा अगला क्वेश्चन आ सकता है एसिटाबुलम केविटी, तो बेटा ये कहां मिलती है, जो हिप बोन है उस हिप बोन के अंदर एसिटाबुलम कैविटी मिलती है। अगला क्या, फोविया कैपेटिस, ठीक है, क्या है, फोविया कैपेटिस किसके अंदर मिलता है बेटा, फीमर के हेड में। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फोविया कैपेटिस किस हड्डी से संबंधित है, ऐसे क्वेश्चन आएगा। तो फीमर है ना उसके हेड से संबंधित है। पोप्लिटियल नोच और एंटीरियर ट्यूबरोसिटी, ये दो चीजें होती हैं। क्या क्या, पोपलिटियल नोच और एंटीरियर ट्यूबरोसिटी, बिल्कुल सही करियो। क्या क्या होगी? पोपलिटियल नोच और एंटीरियर ट्यूबरोसिटी, बिल्कुल सही है। टीबिया के अंदर मिलती है बेटा ये दोनों दोनों संरचना। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन है पोपलिटियल नोच और एंटीरियर ट्यूबरोसिटी किस संबंधित होती है? सही कह रहे हो बेटा, टीबिया से संबंधित होती है। बेटा ये देखो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लेटरल मेलियस बेटा फिबुला हड्डी का अवशेषी भाग है। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए ना लेटरल मेलियस क्या है, ये क्वेश्चन कैसे आ सकता है कि फिबुला हड्डी का अवशेषी भाग होता है, तो बेटा लेटरल मेलियस है वो फिबुला हड्डी का अवशेषी भाग है। अगला क्या है? फोरामेन ओवेल। तो बेटा दायां और बायां अलिंद के मध्य है ना, हृदय है ना, हृदय के अंदर दायां और बायां अलिंद होता है, उन दोनों के मध्य एक छिद्र पाया जाता है जब बच्चा पेट में रहता है तो, तो दायां और बायां अलिंद के मध्य पाया जाने वाला छिद्र क्या कहलाता है? Foramen ovale. ध्यान रखना बेटा, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं आपको सिर्फ। और अगर क्वेश्चन आ जाए ना फुफ्फुस धमनी और महाधमनी के मध्य पाए जाने वाला छिद्र, ठीक है, दायां अलिंद और बायां अलिंद के मध्य तो कौन सा पाया जाता है? फोरामेन ओवेल पाया जाता है। और फुफ्फुस धमनी और महाधमनी के मध्य कौन सा छिद्र पाया जाता है? उसको बोलते हैं डक्टस आर्टरियोसस। क्या हो गया? फुफ्फुस धमनी और महाधमनी के मध्य छिद्र डक्टस आर्टरियोसस हो गया। अगला, आरबीसी का भंडारण कहां होता है? तो बेटा स्प्लीन के अंदर होता है, प्लीहा के अंदर, ठीक है। लाल रुधिर कणिकाएं है ना आरबीसी, उनका भंडारण कहां होता है? स्प्लीन में। और बेटा एक क्वेश्चन और क्या आ सकता है स्प्लीन के बारे में कि शरीर का सबसे बड़ा लसिका अंग कौन सा है? तो शरीर का सबसे बड़ा लसिका अंग कौन सा है? प्लीहा और स्प्लीन क्या है? शरीर का सबसे बड़ा लसिका अंग है। और अगला क्या है? पसीना ग्रंथि, ठीक है, स्वीट ग्लैंड, पसीना ग्रंथि किसके अंदर अनुपस्थित होती है? कौन कौन से जानवर में अनुपस्थित होती है? तो बेटा पोल्ट्री के अंदर पसीना ग्रंथि नहीं पाई जाती, सुअर के अंदर और खरगोश के अंदर, इन तीनों के अंदर क्या होती है? पसीना ग्रंथि नहीं पाई जाती। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पोल्ट्री में, सुअर में और खरगोश में, इन तीनों में पसीना ग्रंथि नहीं पाई जाती। एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएगा कि निचले जबड़े की हड्डी कौन सी होती है? तो बेटा मैक्सिला और मैंडिबल, इन दोनों में कंफ्यूजन मत हो जाना। जो मैंडिबल है वो क्या है? निचले जबड़े की हड्डी है। कौन सी? मैंडिबल, निचले जबड़े की हड्डी है। और अगर क्वेश्चन आ जाए ना एग्जाम में कि जबड़े की गतिशील हड्डी कौन सी है, तो बेटा गति नीचे वाली हड्डी करती है, जबड़े की नीचे वाली हड्डी है ना वो गति करती है, तो उसका नाम क्या है? मैंडिबल। तो चाहे क्वेश्चन आ जाए जबड़े नीचे निचले जबड़े की हड्डी कौन सी है, चाहे क्वेश्चन आ जाए जबड़े की गतिशील हड्डी कौन सी है, इनका आंसर क्या आ जाएगा? मैंडिबल। बेटा सींग किससे बनता है या सींग किसका उभार होता है? जो फ्रंटल बोन होती है, एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएगा, फ्रंटल बोन होती है ना जो हेड के ऊपर होती है बेटा फ्रंटल बोन, उससे ही सींग निकलता है, ठीक है। अगला, ऊपरी जबड़े की हड्डी, ऊपरी जबड़े की हड्डी के लिए क्या कह सकता है बेटा? मैक्सिला और प्री मैक्सिला, ये दो हड्डियां होती हैं, एक अकेली हड्डी नहीं होती, मैक्सिला मैक्सिला ही, मैक्सिला और प्री मैक्सिला दोनों हड्डी होती है जो उपले जबड़े का निर्माण करती हैं। और अगर क्वेश्चन आ जाए ना चेहरे की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है, तो बेटा मैक्सिला हड्डी है ना, वो क्या है? चेहरे की सबसे बड़ी हड्डी हो गई। तो ये बेटा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें आपके, और पहले जो क्वेश्चन करवा रखे थे वो बहुत सारी चीजें हमने वहां इंक्लूड कर दी थी, जो चीजें बच गई थी उनका रिवीजन आज करवा दिया है। तो बेटा जाते जाते दो सेकंड लगेंगे सिर्फ, ठीक है, चैनल को subscribe जरूर कर देना बेटा, और फिजियोलॉजी की क्लास कल सुबह आपके लिए हम और अपलोड कर देंगे, ठीक है। उसके अंदर आपको बस सिर्फ पढ़ाएंगे फटाफट फटाफट, आधे घंटे के अंदर पूरी फिजियोलॉजी रिवीजन करवा देंगे, ठीक है। तो भाई अब जम के मेहनत करो, टाइम खराब मत करो और आप टेंशन मत लो बिल्कुल ही। जो हो गया वो हो गया, जो आता है जो आता है, जो नहीं पढ़ा जो नहीं पढ़ा, जो पढ़ लिया वो पढ़ लिया। बस ये सोचो जो आपको आता है ना बस सिर्फ एग्जाम में वो ही आएगा, ये सोच लो तुम तो, ठीक है। तो बिल्कुल रिलैक्स हो जाओ, पूरी नींद लेनी है अच्छे से, ढंग से आराम करना है और उसके बाद में क्या करना है, अपना पेपर देने जाना है। और पेपर को बेटा आप ढंग से अगर आराम नहीं किया ना और जल्दबाजी की, पूरी रात आपने पढ़ते ही रहे कि पूरी रात पढ़ के चलेंगे, बेटा आराम ढंग से नहीं करोगे ना तो पेपर अगर आता हुआ होगा तो भी खराब हो जाएगा। तो अब टेंशन लेने का कोई फायदा है भी नहीं। तो बिल्कुल रेस्ट करके जाओ, आराम से जाओ, सुबह आराम से उठो, अपना पेपर दे के आओ आराम से, ठीक है। और फिर जब होगा जो होगा आराम से, बिल्कुल अब सब आराम आराम से करना, अब भागा दौड़ी नहीं मचानी, ठीक है। अब दिमाग खराब नहीं करना कि यार ये चीज रह गई वो चीज रह गई, ठीक है। तो बेटा ऑल द बेस्ट, ढंग से मेहनत करो, जितना रिवीजन, जो जो चीजें आप भूल रहे हो उनका रिवीजन कर लो फटाफट। तो थैंक यू।